हेलो फ्रेंड्स आपका हमारे चैनल स्वागत है आज जो हम पढ़ने वाले वह अपने पास कॉन्वेक्स सेट कॉन्वेक्स सेट कहते किसे हैं इसकी डेफिनेशन लेते हैं लेट एक्स बन एंड एक्स टू आज टू फिक्स पॉंट फिर पॉंट इन यार स्कॉरर नहीं जो सेट होगा एस एस सेट जो एस होगा वह कॉन्वएक्स कहलाएगा घ़्र ये इस तरह से एक्स कोई भी है इसको फॉक्षन होँंगा ओए यालफा एक्स बन ब्लस बीटा एक्स due जहाँ एलपा फ्लस बीटा एक्सétatिसेया ड्स इस फम्म में लिखे जा सकते हैं यहाँ प्रस्स एसक्ड करता है मारे बाद से सो कर रा है इस टो प्रस्ट आपर एक से जो यह इस तरह से मतलब यह कि या एक्स बने ये एक्स टूए तो यह अमरे पांट एक्स इस तरह से जा रहा है यह पर यह पर यह बिटा की अलग अलग वेल्यों पर इसके निदें सिंपिली हम जैसे अगर यह ले यह से ले प्लस य हमें हैं लेकर देड़ पर ग्रेम से ऐसे देड़ोगर उसमें हम तरह है एक हमने रीजन ले लिया तो इसका रीजन क्या बनता है इसका यह एक्स प्लस बाई यह लाइन बनेगी एक्स प्लस बाई भी कर पूल एक कारी क्या है इस घू यह और अधिकस करिजन यह फिसका रिजन अगर आजया इसी रिजन में तो मिला सकते एंगे अगर तो उसको दोनों को मिलाने पर उसी के अंदर आ जाए तो अ कॉन्विक्स होगा अगर यह अग्र तो यह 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 हमने पास यह रिजन आ जाएगा और X and Y greater than equal to zero यह है फ्रेट्स हमने पास अब हम इसको लें अब यह हमारे पास जो अंदर वाला पार्ट है यह वाला पार्ट रीजन का पार्ट नहीं है अगर हम एक पॉंट यहां लें एक पॉंट यहां लें हम सीधी लाइन मिलाएं तो यह रीजन से पार्ट निकल गया यह लाइन अनि रीजन के बाऄर से आये तो इस तरह से यह हमार पास इसन नहीं है स्वर्ट कॉन्यक्रइब सेन नहीं है यह इ decía हम पास को फेंगे ऑगे जाके तो प्परใंगे तो प्रोपार्टी आंखी हम लूंट कॉत प्रोपर्टी इसकि प्रोपार्टी यह प्ड़ीशन है कि फिर सरें definition पर लेखते हैं कौनवे सेट की अधिया होते हैं a set is a subset of rn यह हमरे आरेस्ट को आरेन पढ़िते हम आरेन में पढ़ रहे हैं आज सेट इस सबसेट ऑफ आरेन है एइस सैट तु विदी कौणवेक्स is said to be convex if and only if if and only if for all x1 x2 belongs to s so x1 x2 belongs to s है और इस तरह से हमारे पास कि alpha x1 plus beta x2 belongs to s जा alpha 1 plus beta 1 equal to 1 alpha 1 plus beta 1 equal to 1 and alpha and beta दोनो greater than equal to 0 है यारी कि इसका मतलब यह हुआ फ्रेट्स alpha and beta value है जो 0 से 1 के बीच में vary कर रही है फ्रेट्स हम यह एक example लेते हैं कोई हमरे पास set दिया हुआ है set दिया हुआ है तो xy इस तरह से कि x plus y greater than equal to 1 जा है x greater than equal to 0 and y greater than equal to 0 यह हमरे पास set दिया हुआ है और इसको कॉन्वेक्स करना है तो इसको कॉन्वेक्स करने के लिए इसको मां दे दे एक सोर्य है है इसको हम दे देते हैं क्या एक्स दे देते हैं इसको पॉर्ट दे देते हैं इसको फॉन्ट देते हैं तो हमें अब सो करना एल्फा x plus बीटा वाई आल्सो बिलोंक्स टू एस एन एल्फा बीटा greater than equal to zero यह हमें सो करना है अफ्रेंट से हमें यह सो करना है और alpha plus beta equal to one यह भी हमारे पास है अफ्रेंट हमें सो करना है कि यह belongs to s करेगा यानि कि हमें करना alpha x का x1 plus y1 plus beta और y के हमारे ऐसे यह पास x2 plus y2 belongs to s यहां हम इसको लिख सकते हैं यहां प्रेंट सोरी यह प्लेस साइन नहीं है यह यह पर तो एसको हम लिख सकते हैं defined 15 भीटा एस्ट और इसको करना है अगर आजल अधा यह ढुएस करने के attractive प्लस बीटा एक्स टू प्लस एलफा वाइबन प्लस बीटा वाइटू यह लिया प्लस इसमें क्या कर सकते हैं फाल यहुआ से और यहाँ से कॉमन ले लिए तो यह गए एक्स वन प्लस यहाँ से बीटा कॉमन ले लिया तो वह आगया है आधी जाएक्स-वन-धाई-बona है यह हमारे पास greater than equal to one है क्योंकि one छोटी संक्या है छोटी संक्या हम इदर रखेंगे छोटी संक्या करेंगे तो definitely संक्या बड़ी हो जाएगी यह हो जाएगी तो alpha यहां पर हम वन का multiply कर दिये हमारे पास छोटी से क्या थी प्लस बीटा लेकर एलफा बीटा क्या वन है तो एक greater than equal to one है हमारे पास सो गया हमारे पास यह सो गया कि alpha x plus beta y also belongs to s अपर यह सो हो गया है तो हम कह सकते हैं कि s is also convex हमारे पास यह next theorem में if s1 and s2 are convex set then intersection बोत दोलों का intersection s1 intersection s2 is also convex हमें यह सो कंडा है अब फ्रेर हम कोई पॉंट ले ले दे दो पॉंट ले स्टू कर रहा है तो x1 belongs to s1 and s2 belongs to s1 यह हो जाएगा एक्स बन स्टू बोलोंस to s1 and s2 belongs to s2 यह हो गया हमारे पास फ्रेंट्स अबर पास फ्रेंट्स यह हो चुका है तो चुकि s1 जो है अपरे पास convex दिया हुआ है तो s1 अबर प्लस बेटा एक्स टू इस आल्सू कॉन s1 होगा क्योंकि हम पहले शो कर सकते कर चुके है इसमें कि इसमें इसमें कॉन्वेक्स है हो तो इस कंडिशन को सेटिस्वाई करता है जाए अल्फा प्लस बेटा इक्वल टू बन और तो यह इस तरह जो एक्स टू कॉन्वेक्स है तो एल्फा एक्सवन प्लस बीटा एक्सटू ब्लोंक्स टू एक्सटू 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 जाए एल्फा बन एल्फा प्लस बीटा ब्लोंक्स टू एक्सटू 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 इस वन इंटर्सेक्शन एस टू इस आल्सो कॉन्वेक्स अपने पास अगली कंडिशन है एफ एस वन एस टू और कॉन्वेक्स यह मार पास हम इसको सो करने के लिए हम सिंपली ग्राफिकल से भी सो कर सकते हैं ग्राफिकल से लेजिए हम सिंपली ग्राफिकल से हमने ले लिया इस पर एक हम इस तरह से ले सकते हैं एक सेट ले लिया हमने एक्सेंट जीरो व्लोंग्स टू आर यह ले लिया हमने यह जो एस लिया है वो यह दिया यह फैस हमार पास कॉन्वेक्स से जाइथ है क्योंकि इसको मदेश चेक कर सकते हैं इसको विभी दो पॉंट लेंगे तो इसी हम पर खाश को के ले लिए और इस तरह में एक्स टू ले लिया हम वह लिए उने कि जीरो इंड वाई व्होंग बाउस्टू आर यह हमने दूसरी यह ले लिया हमने फाइक है अब हम भी सो करना है कि यह यूनियन इस्टू नहीं है रवन नहीं है इसके लिए फ्रेट्स हम्ने यहां पे पॉंट ले ले यह क्या ले लिया इन दोनों को मिला दिया हम देख सकते हैं यह और हम पास Convex के पॉंट यह सब लेकिन है यह पर पे पॉंट आ रहे वह Convex के पॉंट नहीं ही आप ले जैसे हम इसको और एक्जैंप्ला जिफ्जो कर सकते हैं जैसे जो एक पास है य moyen 1 by 2 and 1 by 2 है फिर यह यह जो पॉइंट आपने पास यह पॉंट दो नोट पलोंग चो एस्वन उनियन एस्टु तो आस्वन उनियन एस्टु इस नोट कॉन्वेक्स